हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये वीडियो किसके लिए है, क्योंकि आगे बच्चे देख लेते हैं फिर बोलते हैं सर हमारे लिए भी कर दो। ये वीडियो है b.com hons और सेमेस्टर 3 या सेमेस्टर 1, वो भी एनईपी यानी न्यू सिलेबस के लिए। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा आपकी date sheet आ चुकी है, चाहे बच्चा रेगुलर का हो चाहे बच्चा एसओएल, दो ही है, एनसी वेब तो होता नहीं इसमें, तो रेगुलर का हो चाहे एसओएल का हो। तो ये सबसे पहले आपके सामने एसओएल का रजिस्टर है, और रजिस्टर कह रहा हूँ एसओएल का date sheet है। तो कौन सा पेपर कब है इसकी बात नहीं करते, सेमेस्टर 1 16 से स्टार्ट हो जाता है और ये 31 से स्टार्ट हो जाता है, इन्होंने कहा। दूसरी एक बात है, बच्चे ना कुछ सोच रहे हैं कि सर हमारे पेपर में ना काफी काफी छुट्टी है, 31 के बाद सीधा 7 है, तो ऐसा मत समझिएगा क्योंकि बीच में कोई भी पेपर अभी आ सकते हैं टेंटेटिव। दूसरा ये कुछ बच्चे सोच रहे हैं ये तो टेंटेटिव date sheet है, टेंटेटिव का मतलब ऐसे ही दे दिया, ये है थोड़ी फाइनल। तो मैं पिछले 2 से 3 साल से देख रहा हूँ du tentative date sheet निकाल रहा है, और 3 या 4 साल से देख रहा हूँ मैं, और वही date sheet क्या करता है फाइनलाइज कर देता है, बस 1-2 डेट ऊपर नीचे करता है, हर साल का du का यही है, ठीक है। और अगली बात करें, ये रेगुलर की date sheet है। रेगुलर हमारा 18 से सेमेस्टर 1 और 19, यानी मोटा मोटी मैं मान लूं कि मेरा 20 तारीख से सारा का सारा काम स्टार्ट है। तो date sheet आ गया है जिसके अंदर एफएम की पेपर की बात करूं तो भैया एफएम का पेपर जनवरी में जा रहा है यहाँ पे 14 जनवरी को, और ऑनर्स वाले का एसओएल का। और दूसरी जगह हम बात करें एफएम का पेपर, एफएम का पेपर कहाँ गया भाई, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये आपका 21 दिसंबर को पड़ रहा है, ठीक है ना, 21 दिसंबर। तो कुछ का पेपर पहले कुछ का बाद में, बेसिकली मैं एफएम पढ़ाता हूँ तो मैंने इसलिए इसको हाईलाइट किया। तो अगर हम डेज में काउंट करें ना, देखो सिंपल सी बात है, हमारे पास कितने हैं आप ध्यान दीजिएगा, हम एग्जाम ओरिएंटेड बात कर रहे हैं। सितंबर में मैंने सेमेस्टर लिख दिया ये, तो सितंबर की बात करें तो सितंबर में हमारे पास कितने दिन हैं, हमारे पास मात्र 15 दिन मान लो, आज 13 तारीख तो हो ही गया। उसके बाद अक्टूबर में भी हमारे पास कितने दिन है, 31 दिन। नवंबर में कितने दिन है हमारे पास, 30 दिन। और दिसंबर में मैं मोटा मोटा ले लूं 20 दिन, तो टोटल ये आपके 101 या 19-20 दिन मान लो, 101 यानी टोटल 100 दिन आपके होते हैं। और सर आपके पास सब्जेक्ट ना 7 हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट हैं? एक है आपके पास फाइनेंशियल मैनेजमेंट, सभी बच्चों के पास है ये। एक है आपके पास बिजनेस मैथ्स बीएम, एक है आपका प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, ये तो कोर है। बाकी 4 सब्जेक्ट ना ये थोड़ा सा रहता है हर कॉलेज वालों का अलग और हर बच्चों का अलग-अलग रहता है। तो इस 4 सब्जेक्ट के बारे में मैं कोई टिप्पणी भी नहीं कर सकता कि भैया ये सब्जेक्ट आपके हैं, इसको ऐसे पढ़ लीजिए, ठीक है। हम बात कर लेंगे जो सब्जेक्ट है हर किसी के पास उसकी तो बात ही करेंगे। हम एक प्लान करते हैं, एक दिमाग में आता है यार अगर 7 सब्जेक्ट है, 100 दिन है, और अगर 7 सब्जेक्ट है तो मोटा मोटी 14 दिन आपको एक सब्जेक्ट के लिए मिल रहा है।
अब हम ऐसा तो नहीं करेंगे पहले हमने एक सब्जेक्ट चौदह दिन में खत्म कर लिया, फिर उसको रहने दो, फिर चौदह दिन, ऐसे करते करते तो पीछे का भूल जाते हैं। हमें डेली कुछ ना कुछ पढ़ना है, ठीक है ना। तो अगर देखा जाए सब्जेक्ट, तो हम सब्जेक्ट को अगर मैं आपके आवर्स में डिवाइड कर दूं कि कौन सा सब्जेक्ट कितने घंटे ले लेगा। मान लो एफएम आपका मैं डेफिनेटली मैं मैंने पढ़ाया है तो मैं जानता हूँ पचास घंटे में खत्म हो जाएगा। बिजनेस मैथमेटिक्स आपका पचास से साठ घंटे, मैं पचास घंटे ले रहा हूँ। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग तीस घंटे, और जो भी सब्जेक्ट है आपके बीस घंटे, पच्चीस घंटे, तीस घंटे, पच्चीस घंटे, इस तरीके से खत्म होने वाले हैं। टोटल मिला के टाइम देख लें तो सौ घंटे, डेढ़ सौ घंटे और दो सौ, यानी टोटल टाइम देख लेना हमारा जो पढ़ने में, इस छह सब्जेक्ट को पढ़ने में जो हमारा टाइम लगने वाला है दैट इज दो सौ तीस घंटे, ठीक है। मैं पूरे सब्जेक्ट को कैलकुलेट, इस दो सौ तीस घंटे के अंदर हमारी सारी चीजें इंक्लूडेड है सर, रिवीजन इंक्लूडेड है, टेक्स्ट इंक्लूडेड है, पूरा पेपर सॉल्व करना, सब कुछ इंक्लूडेड है। अब कुछ बच्चे का कैलकुलेशन पता है कैसे काम करता है, दो सौ तीस घंटे, एक दिन में चौबीस घंटे, दस दिन में खत्म, दस दिन में सब खत्म। तो ऐसा कभी नहीं होता, इससे आप बीमार भी पड़ जाओगे और कुछ मिलेगा भी नहीं आपको, ठीक है ना। अब हमारे पास टोटल डेज है हंड्रेड, तो अगर मैं दो सौ तीस घंटे को अगर मैं हंड्रेड से डिवाइड कर दूं तो टू पॉइंट थ्री यानी ऑलमोस्ट ढाई घंटे डेली के हमें पढ़ने होंगे। ऑलमोस्ट ढाई घंटे अगर आज से हम डेली पढ़ने लग जाएं तो हमारा सिलेबस बहुत इजीली और हंड्रेड परसेंट अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, जिसके अंदर आपके नाइन सी जी पी से प्लस आ जाएंगे अगर अभी से आप मान के चलोगे तो, ठीक है ना। अभी से मैं आपको ये नहीं बोल रहा कि आप पास हो जाओगे, पास तो बहुत दूर की बात हो गई, बहुत ईजी हो गया वो तो, आप बहुत अच्छे नंबर से पास हो जाओगे। अब सर यहाँ पे जो दिक्कत आती है ना, कुछ बच्चे होते हैं कौन से सर, जॉब वाले, कुछ बच्चे होते हैं जॉब वाले। जॉब कैटेगरी वाले बच्चों को मैं कहूंगा भैया आप सिक्स ए एम मॉर्निंग उठिए और सिक्स टू एट थर्टी आप पढ़ाई करिए। सर कौन सा सब्जेक्ट पहले पढ़ना है, आप सिस्टमेटिक लेके चलिए कि एक दिन आपने ये करा, एक दिन ये करा, फिर अगले दिन ये करा, ऐसे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो आप ना पूरे ढाई घंटे एक सब्जेक्ट को मत पढ़िए, एक घंटे इसको, एक घंटे इसको, आधा घंटा आप प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, छोटा सब्जेक्ट है ना, फिर अगले दिन एक दिन आपने ये तीनों तीनों पढ़ लिए, फिर अगले दिन इसमें से तीनों तीनों पढ़िए, इस तरीके से। और जो सब्जेक्ट आपके पास अवेलेबल है, आपको अगर कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट में लिखिएगा सर इसका कौन सा राइटर का बुक लेना चाहिए या क्या कैसे पढ़ना चाहिए, वो मैं सजेस्ट कर दूंगा कमेंट के अंदर, ठीक है ना। सेमेस्टर वन वाले जो बच्चे हैं उनके पास भी इसी तरीके से सब्जेक्ट्स है सर। उनके पास एफए है, फाइनेंशियल अकाउंट, उनके पास बिजनेस लॉ है, उसके पास बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट जिसे मैं बिजनेस स्टडी बोल देता हूँ या बॉम्ब बोल देता हूँ, नाम हालांकि अलग दे रखा है वो, बाकी के सब्जेक्ट ईवीएस वगैरह हैं, उनके भी सेम टाइम टेबल है, उनका भी सेम ही रहेगा, ठीक है, सेमेस्टर वन वाले बच्चों के लिए भी। अब मुद्दे की बात आती है सर, छह बजे सुबह बोल रहे उठना, उठ जाएंगे। लेकिन हमें ना काम पता है किसे, जॉब वाला बच्चा हो, अगर जो जॉब नहीं कर रहा बच्चा, घर पे सिर्फ स्टडी के लिए काम कर रहा है, वो तो दिन में कभी भी ढाई घंटे निकाले अपने हिसाब से, जो उनका बेस्ट आउटपुट टाइम होता है। जैसे मुझे लगता है कि मैं अगर छः या सात बजे मैं बैठता हूँ ना पढ़ने के लिए, तो सात से लेके ग्यारह बजे तक मेरा बेस्ट आउटपुट टाइम रहता है। ना तो सुबह रहता है ना तो रात को, रात को तो बिल्कुल ही नहीं रहता, मैंने कई बार देख लिया, ये ट्राई कर लिया। लेकिन शाम को सात बजे से छः बजे से लेके बारह बजे तक एकदम हंड्रेड परसेंट रहता है। सुबह भी मेरा नहीं रहता। तो हर बच्चे का अपना आउटपुट टाइम रहता है, ठीक है, तो उसके हिसाब से दिन में निकालिए। कोई बच्चा जॉब कर रहा है तो भैया उसको ना फिर अपने हिसाब से नहीं चलना पड़ेगा, फिर उसे एक पंक्चुअलिटी के हिसाब से चलना पड़ेगा, ठीक है ना। अब सर शाम को छह बजे सोने का मतलब है कि आपको कम से कम तो रात को ग्यारह बजे तक सोना पड़ेगा। उठने का मतलब, सॉरी, शाम को सुबह छह बजे उठने का मतलब है ग्यारह बजे सोना पड़ेगा। और ग्यारह बजे सोने में सबसे बड़ी समस्या पता है क्या है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, मोबाइल फोन। देखो अभी भी बच गया। सबसे बड़ी प्रॉब्लम मोबाइल फोन है। जैसे मेरे पास तो एक वन प्लस का फोन है, इसके अंदर उन्होंने एक बहुत ही अच्छा फीचर जो लगता है, हम जेन मोड का, यानी इसको एक ऐसे मोड पे डाल देते हैं जिसके अंदर ना तो मैं इस फोन को छू सकता हूँ, ना मतलब छू तो सकता हूँ, मैं इस फोन को आ, कुछ भी एक्सेस ही नहीं कर सकता, कोई एप्लीकेशन एक्सेस नहीं कर सकता। ये इसके अंदर एक अच्छा फीचर है। और तीन घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, पाँच घंटे के लिए मैं कर देता हूँ इसको। जैसे एक डेढ़ घंटा लगता है ना मुझे, यार बहुत दे दिया फ़ोन पे टाइम, बहुत ज़्यादा हो गया, तो मैं वही लगा देता हूँ। अब चाह के भी मैं नहीं कर सकता, तो एक तो ये है। दूसरा, बच्चे बोलते हैं सर कई बार ऐसा होता है सिनेरियो, और ये हम रात को लेट पता है क्यों सोते हैं, तो सिनेरियो ये रहता है कि हम रात में कई बार लेट इसलिए सोते हैं कि हमें नींद नहीं आती। अब देखो नींद नहीं आती, इसकी सबसे अच्छी दवाई ये है, आप पढ़ने बैठ जाओ। सबसे अच्छे, इससे बड़ा दवाई तो किसी डॉक्टर ने नहीं निकाला जिसको नींद नहीं आती। आप पढ़ने के लिए बैठ जाओ, जैसे ही आप पढ़ने के लिए बैठोगे और आपका मन नहीं कर रहा होगा, फट से नींद आ जाएगा, ठीक है। अब दो फायदे हो गए, पढ़ने के लिए आप बैठे, अगर नींद नहीं आई तो आपने पढ़ लिया, और और सुबह लेट भी उठे तो कोई फायदा फर्क नहीं पड़ता, आपने पूरा कंपनसेट कर दिया वन डे का कोटा। अगर आप पढ़ने बैठे नींद आ गई तो अच्छी बात है, जल्दी नींद आ गया, सुबह उठ जाओगे। देखो वीडियो है आपके पास, वीडियो देख लीजिए, और क्लासेस है, बुक्स वगैरह है, उनको पढ़ने लग जाइए और काम आपको नींद आ जाएगा। तो सबसे पहले नींद आने का तरीका क्या है, एक फोन को दूर कर देना, सबसे मेन पॉइंट है ये, फोन को दूर कर देना। सेकेंडली आपको क्या करना है, आपको नींद अगर आ जाए तो बहुत अच्छी बात, और ये बिलीव करिए आप बस छह दिन, पांच से छह दिन तक रूटीन ग्यारह बजे का हुआ ना आपका, ग्यारह बजे सोने लग जाओगे और सुबह छह बजे उठने लग जाओगे, उसके बाद फिर आपका मन ही नहीं करेगा कभी। और ये त्योहारों का भी पूरा पूरा सीजन भरा हुआ है, तो इस बात का भी ख्याल रखना है कि आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है ना, क्लियर है। तो आपका टोटल मिला के कुछ date sheet आया हुआ था, तो उस पर मैंने सोचा कि बच्चों को बता देना चाहिए। अगर आपको मेरी बातें दस परसेंट भी समझ में आती है, दस परसेंट भी, तो आप जरूर सोचोगे इसके बारे में और इस पर वर्कआउट करोगे।
एक दिन, दो दिन, तीन दिन वर्कआउट आपको करना होगा। मैं ऐसे ही स्पेशल वीडियो लेके आ जाऊंगा आपका एफएम के लिए, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग के क्या क्या स्ट्रेटेजी होना चाहिए, चैप्टर वाइज कितना पढ़ना चाहिए, वो सारी चीजें, ठीक है ना। अब कुछ बच्चे ना डिमांड ऐसा करते हैं कि सर एफएम का वीडियो कैसे है, नहीं है, तो मैं उन बच्चों को बता दूं जो मेरा एफएम का को है क्लासेस वो यूट्यूब पे रेगुलर बेसिस पे डल रही है। अभी थोड़ा सा स्लो हो गया है लेकिन यूट्यूब पे रेगुलर बेसिस पे आएगा, ऐसा नहीं है कि नहीं आएगा, आप बोल दूं मैं आपको। और कुछ बच्चों के इंटरनल भी है, तो इंटरनल सॉरी मैं बोलना चाहूंगा कि इंटरनल तक सारे चैप्टर्स नहीं डल पाएंगे यूट्यूब पे, ठीक है ना। अब एक कुछ बच्चे कहते हैं सर हमें ना लाइव क्लास यूट्यूब पे आ जाओ, तो यूट्यूब पे देखो पॉसिबल नहीं है दो जगह लाइव जाना। सर डाउट यूट्यूब पे सॉल्व कर दो, तो वो भी यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है। सर हम डाउट के साथ हमारे टेस्ट ले लो, मैंने टेस्ट लिए थे तो टेस्ट मैं स्टार्ट एग्जाम टाइम पे कर दूंगा यूट्यूब पे। और इसके साथ साथ सर हमारे प्रेजेंटेशन देख लो, नोटबुक चेक हो जाए, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। तो ये सारी चीजें हमने क्या करा हुआ है एप्लीकेशन के अंदर, ये सारे फीचर्स इनेबल करवा दिए हैं एप्लीकेशन। और चाहे आप लैपटॉप में देखो, एप्लीकेशन में देखो, आईओएस हो, एंड्रॉइड हो, किसी में भी फीचर्स इनेबल करा रखा है। तो अब जो है ना नेक्स्ट जो है फ्राइडे फ्राइडे से एकदम फ्रेश चैप्टर स्टार्ट हो रहा है सभी में, जिसका पीछे से ऐसा कोई लेना देना भी नहीं है, तो आप उसमें इजीली ज्वाइन हो सकते हो और आपको मजा भी आ जाएगा, हाँ भाई ठीक है सारी चीजें समझ में आ रहा है, तो आप उसमें ज्वाइन हो जाओगे। और बहुत एक इंटरेस्टिंग पंद्रह नंबर का चैप्टर स्टार्ट मैं करने जा रहा हूँ, तो यूट्यूब पे भी डलेगी, ऐसे नहीं है कि भाई आपने बोल दिया और यूट्यूब पे नहीं डालोगे, यूट्यूब पे प्रॉपर तरीके से डलने वाला है, आप उसकी चिंता बिल्कुल भी ना करें। तो इस तरीके से जिन बच्चों को कोर्स ज्वाइन करना है तो एक बहुत ही अच्छे डिस्काउंट पे आप डिस्क्रिप्शन में जो है ना मैं लिंक डाल रहा हूँ, और उसमें जाके आप व्हाट्सअप पे बात कर सकते हो, आपको हैवी डिस्काउंट और एक बेस्ट प्राइस जो भी सूटेबल लगता है। मैंने बोल दिया भाई कोई अगर स्टूडेंट ऐसा हो जिसको नीडी हो, रिक्वेस्ट करता हो, आपको बात करने में लगे कि वो जेन्युइन हो, तो उनको डिस्काउंट दे दिया करो, क्योंकि ना आ, टाइम हर बार नहीं आता, सबसे वैल्यू टाइम की है, पैसे की वैल्यू नहीं है, वैल्यू टाइम की है। मान लो बच्चे पैसे की वजह से एक महीने लेट ज्वाइन करता है, तो वो एक महीना ना बहुत दूर, बहुत बड़ी बात हो जाएगी उस बच्चे के लिए। तो मैं कहता हूँ तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके बात कर सकते हैं, प्रॉपर डेली जो भी टाइम शेड्यूल है, डाउट सॉल्विंग, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो मेरा मेन मोटिव था आज वीडियो का बनाने का ये कि आपको एक टाइम टेबल से अवेयर कर दें कि आपको कितने कितने घंटे डेली पढ़ना चाहिए, ठीक है ना। तो होपफुली आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी, और एक साथ पढ़ने की कोशिश मत करना, धीरे धीरे पढ़ना, बहुत अच्छा आपका टाइम जाएगा। और एक हैबिट होना ना वो हमारे सेहत के लिए और हमारे हेल्थ के लिए और हमारे फ्यूचर के लिए भी अच्छा है।
और एक साथ कुछ को करना बेकार होता है। आप खाना भी एक दिन में पाँच दिन का खा लोगे तो तबीयत खराब हो जाएगी, और थोड़ा थोड़ा खाना खाओ, दिन भर खाओ आप थोड़ा थोड़ा, तो आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। हम क्या करते हैं नॉर्मली, कुछ लोगों का ऐसा ट्रेंड रहता है कि दिन में तीन चार बार खाना खाते हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा खाते हैं, तो उनका हेल्थ अलग होता है। और जो खाना एक बार खा लिया, रात को खाया नहीं, चल छोड़ यार, तो उनकी हेल्थ खराब हो जाती है उस चक्कर में, ठीक है ना। तो ये खैर इधर उधर की बातें हैं, मेन फोकस रखना है आपके पास, डेली पढ़ाई करना है उसके अकॉर्डिंग। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जो भी सीनियर तीसरे सेमेस्टर वाले बच्चे हैं ना भाई, कमेंट में एक बात लिख देना, आपको अगर रियलाइज हुआ है कि भाई सेमेस्टर वन वाले पढ़ने लग जाओ नहीं तो दिक्कत हो सकती है, आपने जो प्रॉब्लम फेस किया है जरूर लिख देना कमेंट में, ताकि आपके छोटे भाई बहन, आपके जूनियर के, आपके फ्रेंड की हेल्प हो पाए, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से इंफॉर्मेटिव, अब मैं चैप्टर वाइज भी आपके लिए लेके आऊंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।